दोस्तों, मनुष्य का शरीर एक मशीन की तरह है। जैसे मशीन का कोई भी पुर्जा खराब होने पर मशीन को काम करने में दिक्कत होती है, वैसे ही शरीर का कोई भी अंग अगर सही तरीके से काम न करे तो इसका प्रभाव पूरे शरीर पर पड़ता है। ऐसा ही एक अंग है किडनी। भारत में हर साल लगभग डेढ़ लाख के आसपास नए किडनी पेशेंट आते हैं। तो ऑर्गन की कमी को देखते हुए कई पेशेंट लाइफ टाइम तक डायलिसिस करवाते हैं और कईयों की किडनी ट्रांसप्लांट न होने के कारण मौत हो जाती है। तो साइंटिस्ट मानव ऑर्गन की पूर्ति को पूरा करने के लिए कई अलग-अलग उपाय खोज रहे हैं। अगर देखा जाए तो दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़रूरत किडनी की होती है, तो साइंटिस्ट किडनी पर अलग-अलग एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। इन्हीं में से एक है आर्टिफिशियल किडनी। तो दोस्तों, अगर आपको भी आर्टिफिशियल किडनी में Online आवेदन करना चाहते हो आप अगर आर्टिफिशियल किडनी के ट्रायल्स के लिए, तो इसी वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे आप आर्टिफिशियल किडनी के ट्रायल्स के लिए Online आवेदन कर सकते हैं। तो बने रहिए आप वीडियो के एंड तक, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो देखिए, जो भी किडनी पेशेंट है और वो आर्टिफिशियल किडनी के लिए जो ट्रायल्स के लिए आवेदन करना चाहते हैं Online, तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा गूगल में। ठीक है, गूगल में जाने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है how to apply artificial kidney. ठीक है दोस्तों, तो ये आ गया। अब इसके बाद जो एक पेज ओपन होता है तो क्या करना है, सबसे पहले जो ऊपर ही ऊपर एक ऑप्शन आ रखा है frequently asked question by patient the kidney project U C S F school. ठीक है, तो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा एक पेज ओपन होता है। तो देखिए, इसमें पहले तो जो frequently asked question by patient, patient के द्वारा जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनके यहाँ पर आंसर दिए गए हैं। जैसे कि इसमें पहला क्वेश्चन पूछा है how does the device work and how big is the device, यानी कि ये जो डिवाइस है आर्टिफिशियल किडनी है, ये मतलब काम कैसे करता है और इसकी जो साइज है वो कितनी बड़ी है। ठीक है, और दूसरा जो क्वेश्चन पूछा है इसमें यह है what is the surgical process like to insert the device, where can I have the procedure done, यानी कि ये जो डिवाइस है इसकी जो इंसर्ट होगा जो हमारी बॉडी में, तो इसकी सर्जिकल प्रोसीजर कैसी होगी और ये जो डिवाइस है हम कहाँ पर इसकी प्रोसीजर करवा सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन है how will the filter be clean, इनमें जो आर्टिफिशियल किडनी में जो फिल्टर पाए जाते हैं उनको क्लीन कहाँ पर करवाना है या फिर क्लीन वो कैसे होंगे। और चौथा क्वेश्चन है how long will the device survive after implantation, will it have to be replaced, यानी कि ये जो डिवाइस है वो हमारी बॉडी में इम्प्लांटेशन होने के बाद कितने दिनों तक काम करता रहेगा, कितने दिनों तक चलता रहेगा और कब तक हम इसको रिप्लेस करवा सकते हैं। तो देखिए, ऐसे ही बहुत से क्वेश्चन पूछे हैं पेशेंट के द्वारा और इसके आंसर मैंने अलग से दे रखे हैं, एक अलग से वीडियो बनाया है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ पर भी आप देख सकते हैं। लेकिन हमारा यहाँ पे मेन काम था कि आप आर्टिफिशियल किडनी के लिए वो ट्रायल्स के लिए कैसे Online आवेदन कर सकते हैं। तो देखिए, आपको स्क्रॉल करते हुए पेज के नीचे जाना है।
तो नीचे चलते रहना है, यानी ये तो जो पेशेंट के द्वारा पूछे गए क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। और इसमें देखिए मैं आपको बताता हूँ कि आप आर्टिफिशियल किडनी के लिए Online आवेदन कैसे कर सकते हैं। देखिए स्क्रॉल करते हुए नीचे चलना है। यहाँ पर देखिए एक चीज़ और दे रखी है, फंडिंग भी दे रखी है। आप आर्टिफिशियल किडनी के लिए फंडिंग भी कर सकते हैं, कितने भी रुपए आप, जैसी आपकी इच्छा हो उतने रुपए आप फंडिंग भी कर सकते हैं। लेकिन देखिए हमको क्या करना है, हमको तो सिर्फ आर्टिफिशियल किडनी के लिए आवेदन करना है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए जो 28 नंबर का पॉइंट है, ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ऊपर दे रखा है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ clinical trials before and after. इसमें जो दे रखा है 28 नंबर का पॉइंट है, do you have a wait list for clinical trials, how do I sign up, क्या मैं यहाँ से साइन अप कर सकता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो इसमें जो लिंक दे रखा है नीचे, ठीक है, ये, ये, ये जो लिंक है इस पर करना है क्लिक। क्लिक करने के बाद देखिए हमारे सामने एक नया पेज ओपन होता है, ये देखिए। तो इसमें जो ऊपर दे रखा है the kidney project database form, ठीक है, ये एक फॉर्म है जिसको आपको फिल करना है, यानी कि भरना है। तो इसमें सबसे पहले रिक्वायर्ड मांगी है आपकी जो मेल आईडी है वो लगानी है, ठीक है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पे mail ID, your email address ये लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर आपको लगाना है मेल आईडी। नेक्स्ट आपको है देखिए फर्स्ट नेम, आपका जो फर्स्ट नेम है वो, और फिर मिडल नेम है और फिर लास्ट नेम है, तो ये आपको नेम भरना है। फिर आपको डेट ऑफ बर्थ लगानी है यहाँ पे, देखिए योर आंसर यहाँ पे लिखा डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। फिर आपका जो एड्रेस है, यानी कि आपकी सिटी, स्टेट, जो भी कंट्री है, जैसे आप इंडिया से हो, इंडिया में कौन से स्टेट से हो, आपकी जो सिटी है वो क्या है वो, ठीक है, वो यहाँ पर भरनी है। इसके बाद वो फिर से एक बार जो ईमेल एड्रेस लगाना जो आप नेक्स्ट 2-3 ईयर तक मतलब रह सके आपके पास, क्योंकि इसका जो ट्रायल है, जो Online आवेदन वो 2-3 साल कितने भी देखो दिन लग से, ये कंफर्म नहीं है। फिर आपको आगे नेक्स्ट है फ़ोन नंबर, तो देखिए यहाँ पर आपको जो फिल करना, आप अपने जो मोबाइल नंबर है वो फिल करने है। और लास्ट में यहाँ पे दे रखा है एनी कमेंट्स, यानी आप जो भी कुछ लिख कर सेंड करना चाहते हो, भेजना चाहते हो फॉर्म के साथ, यहाँ पर आप लिख सकते हो, ठीक है। अब नेक्स्ट है a copy for your response will be emailed to the address that your provided, यानी आप वही ईमेल आईडी लगाइए जहाँ पे जो आपका एड्रेस है वहाँ पर जो आपके लिए जो फॉर्म फिल होगा उसके लिए कुछ रिप्लाई आएगा, ठीक है। ये सब कुछ करने के बाद आपको जो सबमिट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है यहाँ पर, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो ऑटोमेटिकली जो Online आवेदन है आर्टिफिशियल किडनी के ट्रायल्स के लिए वो सबमिट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ऐसे ही मैं किडनी के बारे में आपको और जानकारी देता रहूँगा। आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।